नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल घरकी रसोई में आपका स्वागत है आज हम बनाने जारे हैं होली स्पेशल करारी खस्ता मठरी और ये आप अगर एक बार ट्राई करेंगे तो आपको बहुत जाधा पसंद आएगी और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं क और विडियो में हम थोड़ा सा शूट नहीं कर पाए और इसलिए मैंने इसमें मेजर्मेंट लिख दिया है वन टेबल स्पून कसूरी मेती वन टी स्पून इसमें हम अजवाइन डालेंगे सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और वन फोर्थ कप हमें घी लेना है औ और इसके बाद हम इसमें गरम पानी का यूज करेंगे और जित्ती रिक्वाइर्मेंट हो इसके अक्षा सा सॉफ्ट सा डो तयार कर लेंगे और यह देखे डो बिल्कुल अच्छी तरीके से तयार हो चुका है और इसको अब हम एक बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे और यह लोय काट लेंगे सबसे पहले और जितने आको बनाने हो जिस साइस के बनाने हो उतने लोई आप कट कर लीजिए जी explorarea की अव्लाइके हमने सारी लोई को फटपट बना के तयार कर और ये देखे हमारी मट्री जो है फ्राइ होने के लिए ready हो चुकी है ऐसे ही हम सारी मट्रीयों को पहले बना के ready कर लेंगे और ये देखे सारी मट्री जो है बहुत ही बहतरीन बनके तयार हुई हैं आप इसे हम फ्राइ करेंगे और पैन में हमने ले लिया है vegetable oil जित्ती requirement हो उ का यूज कीजिए और इसमें हम देसी घी डालेंगे टू टी स्पून और इससे जो है हमारी जो मट्री होगी बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनेगी और इसमें घी का बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और इसके बाद हमने यह जो मट्रियां रेडी की थी इसको एक एक करके इ बाहर से एकदम सफ्त हो जाएगी और अंदर से वह अच्छी तरीके से कुक नहीं होगी और यह देखिए एकदम सेम फ्लेम पे हम बना रहे हैं अब हमने फ्लेम को मीडियम कर दिया है और यह एक साइट से कुक हो चुकी है अब हम दूस्री साइट से कुक कर रहे हैं जब ए मार्केट से भी अच्छी लगए आपको बनाने में और यह घी में बना रहे हैं तो बहुत जादा ही टेश्टी लग रहे हैं देखने में ही और यह नहीं हैरा हमारी जो मठ्री का कलर solar है वह बहुत अच्छा है जब आप सिम फ्लेम पे इसे बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी करारी जो है हमारी मठरी बनके तयार होगी और यह देखिए हमारी मठरी बनके तयार हो चुकी है और इसमें किते क्रैक्स भी आ गए है यह बहुत अच्छा सिंबल होता है कि आपकी मठरी ब हमने निकाल लिया है और इसे ठंडा भी कर लिया है अब मैं आपको तोड़ के दिखाती है और यह देखे अंदर से कितना अच्छा कलर आया है और बहुत ही सॉफ्ट बनी है यह मठ्रिया तो आप इस रेसिपी को इस बार होली में जरूर ट्राइ कीजेगा और अगर आपको मे दिखते रही है शेफ को नमगर की रसोई